Semen analysis की रिपोर्ट में low sperm count आया है और आप वरिड हो तो सबसे पहले अपने को रीचेक करो, बल्कि रादर देन आप इधर उधर जाओ। सबसे पहले कुछ चीज़ों पे आप नज़र डालो कि वो लो हुआ किस लिए, लो होने का रीज़न क्या है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स को पता ही नहीं होता वो लो हुआ क्यों। अब बहुत सारे पेशेंट्स बाहर की मेडिसिन्स लेते हैं, सप्लीमेंटेशन लेते हैं, सप्लीमेंटेशन के बाद वो कहते हैं कि तीन महीने बाद स्कैन करवाकर semen analysis की रिपोर्ट लेकर आना, तो देखते हैं कि semen analysis की रिपोर्ट में बढ़ा या नहीं बढ़ा, या Motility बढ़ी नहीं बढ़ी, morphology सुधरी नहीं सुधरी। तो उस वहाँ पर आप जो सप्लीमेंटेशन लेते हो ना, उसका रीज़न यही होता है कि वो सप्लीमेंट जाएँ आपकी बॉडी के अंदर, जो आपके स्पर्म बनाने वाली जो प्रक्रिया है उसको वो पावर दें, न्यूट्रिशन दें, और आपके स्पर्म की क्वान्टिटी, क्वालिटी, Motility और इसके साथ morphology सब सुधरे या उसमें आगे बढ़ने वाले कुछ ऐसी चीज़ें स्टार्ट हो जाए। अब सिंपल सी बात है, वो आपको न्यूट्रिशन दे रहे हैं ना, आप ये चेक करो कि आपके न्यूट्रिशन क्यों लैक हुए। रीज़न समझ में आ गया ना, वो न्यूट्रिशन देकर आपके sperm count बढ़ा रहे हैं, तो आप न्यूट्रिशन देखो कि वो लैक क्यों है। आपके पीछे कोई ऐसे बड़ा लंबा treatment चला हो एंटीबायोटिक्स का, ऐसा कभी हुआ हो जिसकी वजह से semen analysis की रिपोर्ट में लो दिखा रहा हो, या कुछ ऐसे रीजंस जैसे कि आपको बड़े लंबे टाइम से इंडाइजेशन की प्रॉब्लम रही हो बट आप उसके ऊपर इतना जल्दी फोकस नहीं कर पाए हो या उस टाइम उसको ट्रीट नहीं कर पाए हो जिसकी वजह से उसने आपको क्रॉनिक जगह पे खड़ा कर दिया हो। जैसे कि हम बहुत सारी वीडियोस में मैं खुद ही बोलता हूँ, कोलाइटिस होता है, आईबीएस होता है, या बड़े लंबे टाइम तक आपको डायरिया लगा रहता है कि आप हर बारी खाना खाने के बाद मोशन करने जा रहे हो, तो वो न्यूट्रिशन कैसे गैदर करेगी बॉडी। तो अगर ऐसी ट्रबल लग रही है तो आपके sperm count लो होने के रीज़न है। इसके साथ साथ आपकी लाइफस्टाइल, भैया अब मैं जितना एक्टिव रहूँगा मेरे sperm count भी इतने एक्टिव रहेंगे, ये याद रखो। अगर मैं राह ढीला डाला आलसी तो मेरे sperm count भी इतने आलसी हो जाएंगे, स्लगिश बन जाएंगे। तो सिंपली अगर आपकी बॉडी जितनी एक्टिव रहेगी उतने आपके sperm count बढ़ेंगे, उतने आपके हेल्दी sperm count रहेंगे। अब वहाँ पर आप जितने आलसी रहोगे उतने आपके sperm count स्लगिश बनते जाएंगे। वो सिंपल, जैसे हमारा बॉडी वैसे हमारा प्रोडक्शन, ये याद रखो। अब बहुत सारे पेशेंट्स मुझसे ये भी पूछेंगे कि जिम वाले जो जाते हैं, जिम में मैं जाता हूँ और मैं तो पूरा दिन एक्टिव रहता हूँ, भागता हूँ, दौड़ता हूँ, फिर मेरे sperm count लो क्यों है? उसके पीछे जो रीज़न है वो ये है कि जो आप खा रहे हो ना, वो आपकी सारी की सारी मसल्स खींच जाती हैं। अगर आप जिम जा रहे हो, वहाँ पर हैवी वेट लिफ्टिंग कर रहे हो, मसल्स फुला रहे हो, ब्रेक डाउन कर रहे हो मसल्स का, उसके बाद वो रिपेयर करने चालू करेगी, तो क्या करेगा न्यूट्रिशन, आपके जितने भी प्रोटीन होंगे वो सारे के सारे आपके मसल्स टूवर्ड्स चले जाएंगे, वो वहाँ पर उसको जोड़ने में हेल्प करेंगे। तो वो सीमन के पास या स्पर्म बनाने के पास ये उसको इतने प्रोटीन ही नहीं मिलेंगे, जिसकी वजह से आपका semen analysis की रिपोर्ट में लो रिपोर्ट आ सकती है स्पर्म की।
अब बहुत सारे पेशेंट ये कहेंगे मैं तो इतना टाइम से हेल्दी फूड ले रहा हूँ, मेरे को आज तक कोई दिक्कत नहीं होती, मैंने आज तक सिगरेट नहीं पी, मैंने आज तक अल्कोहल कंज्यूम नहीं किया, फिर मेरे sperm count क्यों लो हो गए? तो वहाँ पर बेसिकली हमें ये दिखाई देने को मिलता है वैसे पेशेंट्स को जहाँ पर वो स्ट्रेस में रहते हैं। स्ट्रेस में जैसे कि कि बड़े लंबे टाइम तक एंग्जाइटी पिल्स खा रहे हैं या स्ट्रेस में रहे हैं या फैमिली की प्रेशर रहता है, तो बड़े लंबे टाइम से वो स्ट्रेस में किसी ना किसी रीज़न, चाहे वो फाइनेंशियली हो चाहे वो मेंटली स्ट्रेस भी हो सकता है। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि वो स्ट्रेस की वजह से आपके sperm count लो हो गए हैं। तो सिंपल सी बात है कि अगर आप स्ट्रेस में हो तो आपके sperm count लो मिल सकते हैं। अब एक और चीज़, अगर आपकी कोई पहले हिस्ट्री रही हो, जैसे हिस्ट्री जैसे कि आप कैंसर से फाइट करके निकले हो तो आपके sperm count लो हो सकते हैं। इसके साथ साथ एक और दिक्कत हम कहते हैं टीबी की। टीबी के पेशेंट्स के अंदर हम मोस्ट ऑफ द केसेस में देखते हैं कि टीबी रिकवर होने के बाद, डॉट का अपना वो treatment पूरा करने के बाद उनके अंदर हम sperm count लो दिखा देखने को मिलते हैं या सीमन जो है वो लो देखने को मिलता है। तो वहाँ पर सिंपली आपने अपनी बॉडी को नरिश करने के लिए अच्छा खाना खाना स्टार्ट करना है, बेटर फूड मतलब हेल्दी फूड। वहाँ पर आप मैदा नहीं खाएंगे, वहाँ पर कोई भी बाहर की ऐसी चीज़ें नहीं खाएंगे जो आपकी बॉडी को ख़राब करे। अब बहुत से पेशेंट्स क्या करते हैं कि एकदम से रिकवर हुए, उन्होंने कहा पहले मेरा वेट सत्तर किलो था, मैं सिर्फ पचास पचपन किलो का रह गया हूँ टीबी के डोसेज की वजह से या डॉट की वजह से, तो अब मैं अच्छा खाऊँ। तो वो अच्छा खाने के चक्कर में क्या करते हैं, मटन मटन चिकन वगैरह नॉनवेज वगैरह की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि नॉनवेज खाना बुरी बात है, मैं कहता हूँ नॉनवेज खाना भी उतना ही सही है जितना आप वेज खाते हैं, बट नॉनवेज को हमेशा अपनी जो क्वांटिटी होती है उसको थोड़ा कम करना है। नॉनवेज में अगर आप फ़िश खाते हैं, मैं आपको कभी मना नहीं करूँगा फ़िश नहीं खा सकते, क्योंकि प्रोटीनियस है, आपको हेल्प करेगी, आपके स्पर्म बनाने में भी हेल्प करेगी। आप कहते हैं मैं एग खाऊंगा, मैं कहता हूँ एग खाना भी अच्छी बात है, एग भी आपको जिंक देती है और प्रोटीन दोनों देती है, तो आप वो भी चीज़ खा सकते हैं। इसी के साथ अगर आप वहाँ पर रेड मीट का मेरे से बात करेंगे तो मैं बिल्कुल मना करूँगा कि रेड मीट नहीं खाना, क्योंकि उसको डाइजेस्ट करने में टाइम लगता है। White meat, I mean to say chicken, chicken को मैं इसलिए भी मना कर देता हूँ क्योंकि चिकन आज की डेट में हमारे पास जो आता है वो पोल्ट्री फार्म से आता है और उनको पहले ही एस्ट्रोजन या उनको फीमेल हार्मोन्स उनको फीड किए जाते हैं, उनको खिलाए जाते हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा अंडे दें। और जब वो ज़्यादा से ज़्यादा अंडे देने वाला फीड लेते हैं वही अपनी बॉडी में कलेक्ट करते हैं, और जो वो बॉडी की कलेक्शन है, जो उनका बेसिकली जो वो खा रहे हैं वो वैसा ही आपको देंगे।
सिंपल। तो वहाँ पर इसलिए मना किया जाता है। अगर आपके पास देसी मुर्गे हैं, देसी मुर्गे आप खा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये सारे रीज़न जो थे वो आपके sperm count लो करने के लिए, मोटिलिटी लो करने के लिए, और बहुत सारे रीजंस होते हैं, बट ये बहुत मेजर रीजंस हैं। अगर मैं इनकी बात करूँ तो ये बहुत मेजर रीजंस हैं जो आपके sperm count लो कर देते हैं। और अगर आपको कुछ जानना है, समझना है अपने low sperm count के, तो नीचे दिए हुए नंबर पे मेरे को कॉल कर सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं, अपनी रिपोर्ट शेयर करके उसके ऊपर एक कंसर्न ले सकते हैं हमारी टीम से। और इसके साथ साथ अगर आपको ये वीडियो समझ आई हो, थोड़ी सी अच्छी लगी हो, तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के, तब तक के लिए नमस्कार।